नमस्कार दोस्तों, राजनीति की बातों में आपका स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त dharmender kanwari। दोस्तों, क्या ऐसा हो सकता है कि एक आदमी को जनता तो चाहे कि वो मुख्यमंत्री रहें, लेकिन विधायक ना चाहें कि वो मुख्यमंत्री रहें? जी हाँ, राजनीति में जो संख्या बल है वो बहुत बड़े मायने रखता है। लोगों के सेंटिमेंट्स केवल विधायक चुने जाने तक सीमित रहते हैं और इसके बाद कौन मुख्यमंत्री होगा ये विधायकों पर निर्भर करता है। चौधरी देवीलाल भी ऐसे ही व्यक्तित्व थे, ऐसे ही पर्सनैलिटी थे, ऐसे ही मुख्यमंत्री थे हरियाणा के, जिन्हें विधायक तो चाहते थे कि वो मुख्यमंत्री ना रहें, लेकिन जनता चाहती थी कि चौधरी देवीलाल मुख्यमंत्री की कुर्सी पर बने रहें। आज हम उस दौर की राजनीति की बातें करेंगे दोस्तों, जब 21 जून उन्नीस सौ सतहत्तर को हरियाणा प्रदेश की कमान चौधरी देवीलाल के हाथों में आई थी। इससे पहले उन्होंने सड़क पर ही संघर्ष किया था और राज में उनका ये पहला अनुभव था। और वो अक्सर लोगों से कहा करते थे कि दिल तो मेरा भी करता है कि मैं लोगों के बीच चला जाऊं, लेकिन फिर ये अधिकारी मुझे समझाते हैं कि आप मुख्यमंत्री हो, आपका काम है अब इन लोगों की समस्याएं दूर करना, आपका काम नारे लगाना या लोगों के लिए संघर्ष करना नहीं है, लोगों के लिए काम करना है। तो इस तरह का जो अनकंफर्टेबल पोजीशन थी चौधरी देवीलाल की पहले शासनकाल में थी। सबसे बड़ी दिक्कत जनता पार्टी की फूट की थी और चौधरी चरण सिंह को कमज़ोर करना चाहते थे। चौधरी देवीलाल चौधरी चरण सिंह के साथ थे। तो हरियाणा में जो पिचहत्तर विधायक जितने जो छह घटक दलों के मिलकर बने थे, उनमें भारतीय लोकदल सबसे बड़ा दल था, लेकिन बाकी लोग मिलकर चौधरी देवीलाल की सरकार को अस्थिर करने के प्रयास करने लगे थे। और जिस दिन चौधरी देवीलाल ने हरियाणा प्रदेश की मुख्यमंत्री की कुर्सी संभाली थी, उस दिन हरियाणा में बहुत जोर की वर्षा हुई थी, बहुत भारी वर्षा हुई थी और उस टाइम के जो लोग होंगे वो ज़रूर आपको बता देंगे। और फिर ये बारिश काफ़ी दिनों तक चलती रही और बहुत सारे गांव में जो बाढ़ है वो आई, फसलें डूब गई और बहुत ज़्यादा मकान गिर गए लोगों के, तो काफ़ी दिक्कतें उस समय लोगों को हुई। और चौधरी देवीलाल चंडीगढ़ का जो सेक्रेटरीट है उसको छोड़कर गांव-गांव नौ घूमने लगे। कई जगह वो ट्रैक्टर में गए, कई जगह पैदल गए, नौकाओं में गए, लेकिन उन्होंने हरियाणा प्रदेश के जहाँ-जहाँ भी पानी गांव में भरा था, ऐसा शायद ही कोई गांव बचा होगा जहां चौधरी देवीलाल खुद निरीक्षण करके ना आए हों, डूबी हुई फसलों का मुआवजा ना दिया हो, घरों का मुआवजा ना दिया हो या राहत सामग्री ना पहुंचाई हो। तो ऐसा करके चौधरी देवीलाल ने लोगों के बीच में जो उनकी एक छवि थी कि वो संघर्ष उन्होंने अब तक किया है और राज जान राज में सत्ता में होने के बाद भी उन्होंने उस छवि को बरकरार रखा और लोगों में जो उनकी ताऊ की जो छवि थी वो उभर कर सामने आने लगी। लेकिन खेल तो कुर्सी का चल रहा था और मोरारजी देसाई और सब लोग मिलकर चौधरी चरण सिंह की जो ये सरकार थी, जो समर्थन था चौधरी देवीलाल का, इस सरकार को गिराने की कोशिश करने लगे थे।
और ये संकट धरती पर आ गया और चौधरी देवीलाल सरकार को पहला जो संकट का सामना करना पड़ा, आज उसकी कहानी हम इसमें आपको बताने वाले हैं। चौधरी देवीलाल के मुख्यमंत्री बनने के बाद जो जनवरी में पहला शीतकालीन सत्र विधानसभा का आया, उसी समय चौधरी देवीलाल को पहली चुनौती मिली और तिरतालीस जो विधायक हैं जो जनता पार्टी की सरकार को समर्थन दे रहे हैं, उन्होंने एक ज्ञापन सौंपकर चौधरी देवीलाल से विश्वास मत हासिल करने की का आग्रह किया और उनको कहा कि आप साबित करिए कि आपके पास विधायकों का बहुमत है। तो चौधरी देवीलाल के लिए ये जो संकट था सियासी, इसको बचाने के लिए उस समय Chaudhary Charan Singh भी सक्रिय थे, बाकी हरियाणा में भी बहुत सारे लोग सक्रिय थे, खासकर चौटाला साहब नीचे ही नीचे सब कुछ ये उस समय देख रहे थे। तिरतालीस विधायकों ने चौधरी देवीलाल के में विश्वास व्यक्त किया था और आला कमान से ये गुजारिश की थी कि चौधरी देवीलाल से विश्वास मत, उनको विधायकों का बहुमत सिद्ध करने का आप निर्देश दें। तो जो जनता पार्टी है उसने चौधरी देवीलाल को कहा कि तिरतालीस विधायकों ने आपके खिलाफ ज्ञापन दिया है और आप अपना बहुमत परीक्षण साबित कीजिए। जनता पार्टी के जो नेता थे उनको लग रहा होगा कि चौधरी देवीलाल की सरकार गिराने में वो सफल हो जाएंगे, लेकिन ये उनकी एक गलती थी। चौधरी देवीलाल चीज़ों को समझ रहे थे और वो उसी के अनुसार राजनीतिक फैसले भी ले रहे थे। तो उन्होंने उस समय जनसंघ और जो चौधरी चांदराम का गुट है, जो भारतीय लोकदल में सबसे ज़्यादा विधायक, अठारह विधायकों का समर्थन उनके पास था, तो उनके साथ अपना एक राजनीतिक समझौता किया और उन्नीस जनवरी उन्नीस सौ अठहत्तर को पिंजौर में ये विश्वास मत हुआ और इसमें चौधरी देवीलाल ने अपनी सरकार को बचा लिया। इस दौरान कुल सैंतालीस विधायकों ने चौधरी देवीलाल को समर्थन किया था, लेकिन इसके साथ ही ये बात तय हो गई थी कि अब जो चौधरी देवीलाल के जो आने वाला समय है वो संकट में रहेगा, क्योंकि जनता पार्टी की फूट का जो असर है वो हरियाणा में होता रहेगा और सरकार को चैलेंजेस मिलते रहेंगे। इससे इतर चौधरी देवीलाल अपने कामों को अंजाम दे रहे थे। थोड़ा सा उस दौरान उस जो कार्यकाल है उसमें उनके किए गए जो काम हैं उसका भी मैं आपको बता देता हूं कि उस समय चौधरी देवीलाल ने काम के बदले अनाज योजनाएं शुरू की थी। ये एक बहुत अच्छी योजना थी और जो काम करते थे उसको बदले में अनाज उस समय दिया जाता था। और आप आप देख रहे हैं कि मनरेगा उसी का एक्सटेंशन आप इसको कह सकते हैं। इसके अलावा उन्होंने एक मैचिंग ग्रांट की सुविधा प्रदान की थी कि जिस काम के लिए आप अपनी तरफ से जितने भी पैसे आप दें इकट्ठा करेंगे उतने ही पैसे सरकार भी देगी। तो ये भी उस समय की अनूठी योजना थी। और जो आज की सरकार है manohar lal khattar और दुष्यंत चौटाला जी की, इस सरकार ने भी मैचिंग ग्रांट को दोबारा से शुरू किया है। चौधरी देवीलाल ने ही गांव में जो हरिजन चौपाल हैं उनको बनाने का काम शुरू किया था। ये अपने आप में एक उस समय एक नई चीज़ थी।
और जो दलित समाज है उसका काफ़ी समर्थन चौधरी देवीलाल को मिला था। चौधरी देवीलाल ने उस समय किसानों के ट्रैक्टर का टोकन माफ़ किया था, जो बहुत बड़ी मांग उस समय किसानों की थी। चौधरी देवीलाल ने जो छः एकड़ के किसान थे उनका माल भी उस समय माफ़ किया था। किसानों के जो खेतों के रास्ते थे, जिसको दहाने बोलते हैं, उसको पक्का कराने का फैसला भी चौधरी देवीलाल की सरकार ने किया था। तो ये कुछ अच्छे काम उस समय चौधरी देवीलाल की सरकार ने किए थे। लेकिन चूंकि राज्य में जब आप टिकाऊपन ना हो तो ये जो काम है ये भी फीके पड़ जाते हैं। तो चौधरी देवीलाल उस समय इस तरह की स्थितियों का सामना कर रहे थे। पहले विश्वास मत में 19 जनवरी उन्नीस सौ अठहत्तर को वो अपनी सत्ता बचाने में कामयाब हो गए थे, लेकिन चार महीने बाद ही उनको दूसरा एक सियासी संकट का सामना करना पड़ा और ये सियासी संकट भी विश्वास मत के रूप में ही आया। असंतुष्ट जो विधायक थे फिर एक बार इकट्ठे हुए और उन्होंने चंद्रशेखर से ये गुहार लगाई कि देवीलाल जी को मुख्यमंत्री पद से हटाया जाए क्योंकि उनके पास विधायकों का समर्थन नहीं है। जनता पार्टी ने पत्र जारी करके उनको दिल्ली में आकर जो मोरारजी देसाई के घर पर है अपना बहुमत साबित करने का अवसर दिया, लेकिन जो चौधरी देवीलाल और उसके समर्थक विधायक हैं उन्होंने कहा कि विधायक दल की बैठक चंडीगढ़ में ही होगी, हम बाहर नहीं आएंगे। तो इसलिए उनको अपना यह फैसला बदलना पड़ा और जो मीटिंग है वो फिर चंडीगढ़ में हुई। आठ मई उन्नीस सौ अठहत्तर को ये विधायक दल की मीटिंग हुई और इस मीटिंग में भी चौधरी देवीलाल अपनी सरकार को बचाने में सफल रहे। जब मीटिंग शुरू होने से पहले दोनों के पास जो विधायकों का आंकड़ा था वो अड़तीस अड़तीस का दोनों तरफ था, लेकिन चौधरी देवीलाल ने किसी तरीके से पैंतालीस विधायकों का जुगाड़ कर लिया था और इस तरीके से उनकी सरकार बच गई। इसके बाद चौधरी देवीलाल ने अपना जो मंत्रिमंडल है उसको भंग किया और उसका नए सिरे से गठन किया और इस बार उस मंत्रिमंडल में एक चतुर खिलाड़ी शामिल किए गए जिन्होंने आने वाले समय में चौधरी देवीलाल की सरकार को गिराई और खुद मुख्यमंत्री बन गए। उनका नाम था चौधरी भजनलाल। अगले वीडियो में हम चौधरी देवीलाल की सरकार गिराने के जो उपक्रम था उसका आपको ब्यौरा देंगे और चौधरी देवीलाल को मुख्यमंत्री से हटाकर चौधरी भजनलाल के मुख्यमंत्री बनने की जो कहानी है वो दिलचस्प कहानी अगले वीडियो में हम आपके सामने लेकर आएंगे। तब तक के लिए आप देखते रहिए दोस्तों तीन बजे की चाय के साथ हमारा ये राजनीतिक वीडियो। आप उस दौर के रहे हैं, आपको उस दौर की जानकारी है तो आप भी ज़रूर कमेंट करके बताएं ताकि सबको पता लग सके हरियाणा के राजनीतिक इतिहास के ये अलग-अलग पहलू। शुक्रिया, नमस्कार।